तो यूट्योब वीडियो को परफेक्ट बढ़ाया के लिए जितना मैटर करता है वीडियो क्वालिटी उतना है उद्वाइट के लिए मैंने बहुत से कैमरे चेंज किये मुबाइल वाले यहां पर मैं बोल रहा था कि आज मैं बात करने वाला हूँ माइक के बारे में मतलब आज मैं करने वाला हूँ डीटました autonomous जो कि मैंने पर्चेस कि है अपने वीडियोज और यूडियो क्याटी को बे độ करने के लिए हाला कि मैंने इसने से पहले बहुत सारे वीडियो बना जिसमें मैंने म्ाइक के लिए कभी मूबायल का माइक यूज किया कभी बॉया कभी माइक इसक युट किया मतलब बहुत सारे माइक मैंने चेंज करके देखे और फाइनली मैंने डिसाइड किया कि मुझे लेना चाहिए वाइरलेस माइक अप्लिदेग को वीडियो और अज़िक करने वाल हूँ आपको बताने वाला हुआ इसके पूछ फीचर्स और वीडियो क्रेटर बैतर है आपको मैं इसका noise test कराने वालों कितना यह noise रिडक्स करता है और मैं आपको ट्राफिक में भी जाके दिखाओ कितना यह काम का यहाँ पर आपको दिखने मिल रहे आपको बाद में बताऊंगा और यहाँ पर आपको डिस्टन अप्टू 30 मीटर्स का मतलब यह वायरलेस 30 मीटर्स तक काम करता है यहाँ पर आपने वीडियो कर रहे हो तो आप वीडियो के अगर चलाते हो तो उसको आप कंट्रोल कर सकते हो मतलब आपके बैगरोंड में जो वॉइस नॉइस फालतु के आते हैं उसके जगह गाना बजने लगेगा मतलब रिकॉर्डिंग करते समय कोई गाना आप चला तो यह तो इसके अंदर रिकॉर्डिंग के साथ गाना भी चलेगा जो कि बहुत अच्छा है और इसका जो बैट बोक्स आप अच्छा लगते ऊपन करते समय मैं इसको घरके दिखाता हूं और यह रहा इसका ओपन करने के बाद तो यहाँ पे आपको देखने हमाने इसको रख देता और यह की डिसीवर है त्योंकि आपकी मुबाइल के साथ कनेक्ट होगा और यहां पर आपको बहुत सारे वायर देखने मिल रहे हैं जिसका मैं आपको बताने वालो क्या काम के अब यहां पर आपको सबसे पर दिखे रहे है टाइप सी टू टाइप सी वायर जो कि आपके टाइप सी वाले मुबाइल में काम आएगा जिसमें हैडफोन जैक नहीं होता इसके साथ काम आएगा इस माइक को कनेक्ट करने के लिए और यहां पर मैं रखता है उसको साइड में पिर यहां पर आपको मिल जाता है पोटेबल मुबाइल के साथ मतलब इसको आप मुबाइल के साथ जिसके बास 3.5 mm जैक वाला मुबाइल का पिन है उसके साथ आप यह माइक कर सकते हो बहुत अच्छी बात है और यहां पर आपको एक और मिल जाता है जो की है कैमरा के लिए मतलब DSLR के साथ करने के लिए तो इसको भी रखता हो साइड में यहां पर माइक साथ चाहएं करने वाले हैं यहां पर दो मुझ फिछल करने अब करते हैं यहां यहां है जत्य तो बीडियो को रिकॉर्डियो चाहरूब इसको मैं रखते हो साइड में अब यहाँ पर कुछ यूजर मैनुवल है जिए रखना आपको काम आएगा इसके अंदर सारे स्पेसिटिकिसन दिये बताए गया अब आजाते माइक पे तो यह जो आपका दो ट्रांस्मेटर दिख रहा है वह है माइक और यहाँ पर आप देख हाई कॉलिटी निया फिर वी सभी और यहाँ पर देख सकते हो इसके अंदर आपको यह पावर बटन देखने मिल रहा है इसको आप वन टाइम प्रेस करते हो तो यह एक बार को मूड भी हो जाता है और लॉंग प्रेस करने पर यह और यह मैंने दबाया यह आन हो गया अब सबस्क्राण चांट चाहिए और यह आगर आप पको और लिच सहीदे मिलिट नुम तरबटन करा औरप देख सकते और यह अगर आप करने के लिए और यह जो टाइपसी वायर है यह आपको मिल जाता है मुवाइल से कनेक्ट करने के लिए तो इसको बैट को बैट को बता देता है तो यहाँ पर आपको मैं का जो एरिया मिल जाता है सब्सक्राइब करना होता है और यहां पर देख सकते हो यहां पर आपको एक एक को का बटन देखने ही मिल रहा होगा जो की उस होता है नौइस रिडेक्शन के लिए जैसे मैं इसको वन टाइम टैप करूँगा तो यहां पर देख रहे हो कि जो ग्रीन लाइट था वह ब्लू और इसमें भी जातों कुछ फरक नहीं है तो इसको मैं बंद कर देता हूं और यहां पर आपको दो ट्रांस्मेटर देखने मिलते हैं मतलब आप एक साथ दो लोग का वोईस रिकॉर्ड कर सकते हैं अगर आप कमेडी वीडियो बना रहे हो या फिर आप कुछ दूसरा बना इंटरव्यू टाइप तो यह सब काम आएंगे आपको दोनों के दोनों इसको मैं रख देता हूं आफ करके सब यहां पर आपको दिखने मिल जाते 3.5 mm का मतलब जब आप यह मुबाइल में कनेक्ट है और आप इससे सुन सकते हो जो आपका कैमरामैन होगा वीडियो रिकॉ अब यहां पर मैंने माइक को कनेक्ट कर लिया है अपने मुबाइल के साथ अभी जो भी आप वोई सुन रहे है वह माइक से आ रहा है डिजी टक का वायर्लिस माइक और आप आप देखोगे कि जो माइक है यह नोईस रिएक्षिन मिने स्टार्ट में किया में बटन दबाऊ स्टार्ट होगा उसके बाद आप देखना कि कितना नॉइस यह कवर कर रहे हैं पीछे गाड़ी बहुत सारी जा रही है तो आपको नॉइस का अंदाज़ा लग रहेगा अभी में बटन दबाता हूँ यहां करेगा ब्लू में मतलब अभी यह नॉइस रेलक्षन चालू कर दि दिखांगा जो भी यह सब पुरा अन एडिटेर इसमें तो आपको मालूं पड़रे कितना अच्छा यह वीडियो बन रहा है कि तना अच्छा वॉइस आ रहा है अभी मैं को मोड दबा के दिखाता हूँ आपको दो सेगेंड के लिए दबा के रखने का एको मोड के लिए बहुत ही जादा रहा है और अभी मैंने नौिष रिड़क्शन और नीकिया है अभी आप देख रहे हो कि कितना ज्यादा नॉइस इसमें आ रहोगा आवाज अभी मैं नौइश रिड़क्शन चांट करता हो फिर दिद कि कि माइक क्या यह कमा ले कि यह मैंने बटन दबा दिया भी नॉइस रिडेक्शन स्टार्ट हो गया और अभी आप नोटिस कर पा रहे होगे कितना ज्यादा नॉइस यह हटा देता है और यह माइक कैसा काम करता है अभी मैं जाता हो साइलेंट प्लेस पे यहां पर इंडोर सूट कर रहो और यहां पर में फुल फास्ट है क्तना नॉइस स्में आらい तो कि देख सकते हैब क्या से इसमें नॉइस रिडेक्शन का बटन, कि गतना नॉइस हटाऊ हो सकता है अब यहां पर हिंडेक्चन का बटन दबा दियो हैस्प 실ंट बरा दियो क्या इसमनोटिस हो रहे है यह नहीं बावजू इस फैन का आवाज है क्या वो इसमें नोटिस हो रहा है यह नहीं बावजूद भी आपको कोई डाउट रह जाता है इस माइक के बारे में तो आप बिंदास कमेंट करो मैं उस पे एक परफेक्ट वीडियो बनाके रेडी कर दूँगा आपके लिए होप करता हो कि आपको यह वीडियो पसंद आयरेगी अगर वीडियो पसंद आयरेगी तो चया को सब्सक्राइब करो वीडियो को लाइक कर देना और आपको ऐसे ही वीडियो मिलते रेगी तब तक के लिए बाए बाए